हेलो फ्रेंड, अगर आप 2022 में अपना खुद का ब्लॉग वेबसाइट बना करके लाखो रुपे कमाना चाहते हैं ब्लॉगिंग करके तो ये वीडियो देखते रही है आज मैं आपको complete step by step बताने वाला हूँ blog website कैसे create करते हैं अगर आपको coding के बारे में पता नहीं है फिर programming के बारे में पता नहीं है फिर भी आप अपना एक professional blog website बनाना चाहते हैं तो आज मैं आपको बताऊंगा drag and drop करके एक blog website कैसे create कर सकते हैं अगर आप search कर रहे हैं how to create a blog website 2022 step by step तो इस वीडियो को देखते हैं आज मैं आपको बताऊंगा जिससे आप blogging स्टार्ट करके Google Adsense से लाको रुपे कमा सकते हैं right now आप data यह देख सकते हो और complete आपको बताऊंगा website कैसे create करना है domain name कैसे find करना है और आप अपनी website के लिए important page कैसे create कर सकते like privacy policy terms and condition या फिर contact form या AdSense के Ad कैसे लगा सकते है अपनी website पर उसके लिए best plugin कौन सा है website के लिए best theme कौन सा है जिससे आप Google Adsense से अच्छा earning कर सकते हो और आपका CPC अच्छा मिले यह सब जानने के लिए इस वीडियो को complete देखते रही है मैं आपको complete बताऊंगा website कैसे create कर सकते हैं और blogging कैसे start कर सकते friends start करते हैं खुद का blog website कैसे बना है और लाखो रुपे कैसे कमा है blogging से अगर आप blogging करके Google Adsense से पैसा कमाना चाहते हैं 2022 में और search कर रहे है how to create a blog website 2022 step by step in Hindi तो इस वीडियो को देखते ही अगर आपके पास 20-25 मिनिट का समय है तो मैं आपको एक professional dragon drop करके आपको website बनाना सीखा अगर आपके पास programming या recording knowledge कुछ भी पता नहीं तभी भी आप एक professional blog बना करके अपनी website से Google Adsense से लाखो रुपे कमा सकते हैं पर मन्त तो start करते हैं सबसे पहले अगर आप first time इस चैनल पर आए तो चैनल को subscribe करके notification on कर सकते हैं ताकि ऐसे वीडियो की update मिले और अगर आप business करते वीडियो में मेरा number मिलेगा call कर सकते हैं तो website create करने के लिए हमारे पास hosting और domain name होना चाहिए और हमारे पास एक theme होना चाहिए तो हम इस वीडियो में theme जो use करने वाले है अश्ट्रा theme काफी best theme है और top theme के अंदर four number पर यह आता है news paper का मैं आपको बता दिया हूँ इसलिए मैं popular theme of all time यह all time के लिए highly customized fast lightweight theme है इसको customize कर सकते एक professional website बना सकते हैं like e-commerce website single page की website या फिर blogging website create कर सकते हैं इसका review आप देख सकते हैं काफी best है और अप pre-build website इससे मिल जाएगा आपको customize without code आप देख सकते हो made for builder और super fast performance आपको मिल जाएगा कस्टमाइज everything इजी है इसका layout setting या फिर color and typography है blog उसके वासे header option सब कुछ आप कस्टमाइज कर सकते हैं Elementor plugin को यूज करके professional blog हम लोग create करने वाले हैं इस वीडियो में तो इस्टार्ट करते हैं तो मेरे पास hosting और domain name पहले से मैं recommend करना चाहूंगा bluehost.in आपको link video के description में मिल ज राय 2005 से 2005 से आप देख सकतो free one year के लिए आपको one year के लिए domain name मिल जाएंगे .com.net जो भी आप लेना चाहते फ्री SSL certificate प्लस SEO टूल है फ्री प्रीमियम क्लाउड फ्रीडियन नेटवर्क आपको मिल जाते हैं वर वन क्लिक से आप WordPress इंस्टॉल कर सकते हैं और 24 आवर सबसे बड़ी बात कि आपको support मिल जाएंगे आपके लिए लिए फ्री इंगली तो आप यहां से आप hosting पे जाएंग बड़ सपोर्ट का प्रॉलम आता है hosting का डाउन हो जाता है यह सब प्रॉलम आते रहते हैं तो मेरे पास एक सी पैनल है और देख सकते हो मैं सी पैनल के अंदर आ चुका हूं और यहां पर इंस्टॉल पर क्लिक करूंगा अगर आपको वर्डपेस पे बनाना है तो वैसे जो पीस लगा दें उसके पासे यहां पर जो मेरा डोमेन निम है यहां पर आप देख सकतो खवर फटाफट डॉट कॉम और इससे पहले स्मार्ट खवरी जो बनाया था अभी यह तो टूंटी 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 इस्टार्ट होने वाला है तो मैं सोचा कि एक और वेफसाइट क्रियेट किया जाए और आपको बताया जाए कि कैसे आप वेफसाइट कर सकते हैं लाइक गूगल एट्स का अप्रोल कैसे ले सकते हैं कीवर्ड रिसर्च कैसे कर सकते हैं लोगों कैसे क्रियेट कर सकते हैं इंपॉर्टेंट पेजिज कैसे बना सकते हैं एक कंप्लीट डू सब्सक्राइब कर दो देख सकतो हम यह ऑपना इमेल आडी पासवर्ट यहां पर डिटेल कर दें जाएंगे और यहां पर क्लिक कर देंगे अब ही इस्टाल होना चालो हो गया आप देख सकतो थोड़ा साथ वेट कर लेते हैं और आपको यहां पर तोड़ा सा वेट करना है यह देखिए सेकसफुली आपका वर्डपेस इंस्टॉल हो गया कंगरा चुलेशन दर सब्सक्राइब वाज इंस्टॉली और आपका वर्डपेस इंस्टॉल हो गया अभी आप यहां से अगर वैफसाइट को बिजिट करेंगे तो कुछ इस तरह से हेलो वर्ड माई वर्पेस ब्लोग और इस तरह से हम लोग एक प्रोफेशनल ब्लोग बनाएंगे जो हमारा कश्टम यवारल आप देख सकते हो खबरफटाफट डॉट कम स्लेस डव्लूपी हाइफ़न एड्मीन तो आपको पता होगा न्यूज की वेबसाइट पर थोड़ पुछेगा मैं इंटर कर देता हूँ अभी आप देख सकतो वेबसाइट लोग इन हो गया जैसे ही आप लोग इन करेंगे वेबसाइट आपको यहां पर आपका डैसबोर्ड दिखाई देगा और वेलकम टूवर्पेस तो यहां पर एक आपसन मिलेगा स्क्रीन आपसन का अ अब ही एकदम सिंपल सा यहां पर देखिए पोस्ट आपका दिखाई देगा वन कॉमेंट यह बाइडिफाल्ट आया है तो सबसे पहले जो भी बाइडिफाल्ट है उसको हम लोग डिलीट करेंगे यहां पर हलो वड को डिलीट कर लेना है यह एक हमारा काटगरी आया है यह यहां पर बाइडिफाल्ट पेज आया होंगे इसको हम लोग डिलीट करेंगे यह देख सकते हो ठीक है अभी यह डिलीट करने के बाद से अभी हम लोग वैपसाइट के डेसबोर्ड में जाएंगे देख सकते हो यहां पर वैपसाइट के डेसबोर्ड में आगे हैं और यह जो प्रीमियम थी में आपको कहां से कैसे मिलेंगे आपको टेलीग्राम पे सर्च करना होगा वहाँ पर मैं सेयर कर दूँगा वैसे यह फ्री थी मैं अगर आप एक्टिवेट कर लेते हैं तो कुछ एश्ट्रा फीचर आपको मिल जाएंगे चुकि मैं इस वीडियो में एक्टिवेट करके भी आपको दिखांगा इसका लाइसेंश वर्जर हमने परचेच किया है तो अगर आपको सर्वीच है यह अश्ट्रा पर है तू मैं कम्प्लीट प्रीमियम थीम एक्टिवेट करके प्लस मैं फटाफट.com और यहां पर लिखेंगे टैग लाइन इसका अभी फिलाल के लिए कुछ भी लिख देखते हैं लेटेस्ट वाल है हम टिप संटरिक या फिर एक निव स्टैप कर रख लेते हैं लिए एक अंट्रिक कर देते हैं उसके लिए नेष्ट जो आप संट चैंज करने वह ताइम जोन यहां पर आपको कलकता कर देना का से सर्च करेंगे कंगे को अपको मिल जाएंगे कर रहा ह ती कटमांदू यह रहा कोलकत्ता ओके अब आपको सिफ चेंज पर क्लिक करना है जैसी आप सिफ चेंज पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपको यहां पर पर्मा लिंक का अप्शन मिलेगा और पर्मा लिंक पे आपको पोस्ट नेम करना है SEO के लिए बेस्ट होगा अभी यह सेटिंग करने के बाद से हमें करना क्या है प्लग इन में जाना है और इन्पोर्टेंट प्लग इन अपनी वेबसाइट क्लिए इस्टॉल करना यह सब क्लासिक इडिटर और यहां पर है एक एडवांस इडिटर टूल इसको भी इंस्टॉल करना प्लस अगर हमें हिंदी में ब्लॉगिंग करना है तो कर लगीन आता है मैं आपको दिखानों दिखाऊंगा डबलूपी हिंदी करके डबलूपी हिंदी अब इसका नाम डबलूपी हिंदी टाइपिंग अब देखते हैं अब आई थिंग उसका नाम डबलूपी हिंदी टाइप है या फिर कुछ और है देखना पड़ेगा मुझे बट हिंदी में टाइपिंग करने के लिए बेस्ट होता है ब्लॉग में तो अभी फिलाल इस प्लगिन को हम लोग छोड़ देते हैं अब सबसे इंपॉर्टेंट अगर आप अपनी वेबसाइट को यहां पर व्यूव करके देखेंगे तो अभी करेंगे यहां पर मिल जाएंगे यह फास्ट और लाइट वेट थीम है यह सबसे बड़ी बात है आपकी वेबसाइट क्योंकि आज के टाइम में 2022 स्टार्ट होने वाले हैं और हमारी वेबसाइट की स्पीड बहुत ही माइनर रखता है वेबसाइट की रेंकिंग फेक्टर म तो हमारी कुशी इसतरे से दीख रहा है यहान पर साइड बार है यहां पर हिडर आ ह्रहे है पहले कुछ और और यहां पर अश्च्ट्रप्र ten अधर का वीडियो को देख रहें तक अगर आपको ठीम चाहिए यह तो आप जाएंगे अगर आप बिजनेस करते हैं जॉब करते हैं और अगर पर टाइम नहीं है तो आप मुझे इसी मेल आइडी पर मैसेज कर सकते हैं मैं कम्प्लीट आपको रेडी करके दे दूँगा प्रेमियम थीम के साथ तो यहां पर आप देख सकते हो सबसे पहले आपको प्लग अश्ट्रा बाय थीम यहां पर देख सकते हो यह अश्ट्रा एड प्लगिन पर आपको क्लिक कर देना यहां पर एड़ान प्लगिन यह जो है एड़ान प्लगिन आपको चाहिए तो आपको मिल जाएंगे वहां पर जैसे ही आप एक्टिवेट पर क्लिक करेंगे यह आप से एक्टिवेट करने के लिए और यह सारे आप देख सकतो यह सारे एक्टिवेट कर सकते हैं यहां से एक्टिवेट तो मैं अपडेट चाहिए तो यहां पर मैं इसको एक्टिवेट जो इसका की है वह इंटर करूंगा तो यह एक्टिवेट होगा और हमारा देख सकतो हो जाएगा update मिल जाएंगे यह देखिए deactivate का option मिल जाए और प्लस यहां से भी आप अच्छा हो तो एक्टिवेट कर सकतो तो अभी आपको करना क्या अगर आप यहां पर आप चेक कर सकते हैं इसको थोड़ा सा यह कंप्लीट हम लोग फिल्ग इन इस्टॉल कर लिए उसके बासे हमें ब्लॉग क्रियेट करना है लाइक एक प्रो ब्लॉग बनाना है तो हम कैसे कर सकते एक बना बनाया टम्पलेट आपको यहां से मिल जाएंगे यहां पर बिल्ड योर वैबसाइट यहां पर आपको क्लिक करना एलिमेंटर पर करना है ब्लॉग इटर यहां पर जाएंगे और यहां पर आपको अगर मैं फिर से यहां से चेक करूं से स्टार्टर साइट पर तो अभी आप देख से तो सारे टम्पलेट हमारे प्रीम यहां पर मिल हमें ब्लॉग टाइप का क्रियेट करना इसलिए हमें ब्लॉग पर जाना है और अगर आपको ब्लॉग क्रियेट करना है तो आप यहां से ब्लॉग टाइप का यहां पर जो भी आपको चाहिए फ्री वाला फ्री वाला देख लो अगर आपको फ्री में चाहिए तो प्रीम है पॉपलर है इसके अंदर अभी हम लोग जाएंगे वेपसाइट में सबसे पहले इंपॉर्टेंट पेज हम लोग क्रियेट करेंगे जो हमारा इंपॉर्टेंट पेज है तो पेज क्रियेट करने के लिए मेरे पास एक यहां पर आप देख सेके तो मैंने बुक मार्क करके रख प्रिता हूं और लोग इन करने की बास सबसे पहले वेबसाइट में एक कॉंटेक्ट फ़र्म बनाएंगे प्लग इन इस्टॉल किये थे कॉंटेक्ट फ़र्म से वां यहां से हम लोग जाएंगे और पेज में जाएंगे अल पेज पर अगर क्लिक करेंगे कोई हमारा एक प में लिखते हैं बाऊでした आज अब हमें इसका देना होगा यह वैब साइट करने प्राइब साइट करेंगे प्लाकिद्श प्रीव से और इमील ऑडिया हम यहां से नीकाल लेते हैं sorry कि यहां से नीकालना लेके प्रफाइल से इम stärाई का क्रिएट पे आपको क्लिक कर देना है गूगल एडिसेंस के लिए है अभी हम लोग वड़्पेस वेपसाइट में पेज कैसे क्रिएट कर रहे हैं यह चीज हम लोग सीख रहे हैं अगर आप बीगने रहें तो यह चीज आप चान दीजिए यहां पर जाते हैं पेश्ट करते है लोग दो बनाएंगे यहां पर यहां पर शौरी इसके अंदर नहीं यह पेज बन गया दूसरा पेज हम लोग Państwo बनाएंगे आपर इसको बेच से महीं हरे कि यहां पर केश्ट करेंदें यहां पर से अथरी पर क्लिक करना यह रहा है ऑब यहां पर देख सकते हो लिख्ता है कंडिशन पेज करने के लिए पेज क्रिएट करने के लिए यहां पर इंटर करना यहां पर इंटर करना यहां पर वेबसाइट का इवारल रहाएगा प्लस इमेल आईडी आपको देना यहां से इमेल आईडी देना है प्लस यह भी आपका प्रेटी हो जाएगा मन्त एंड कर लिए about contact privacy policy terms and condition यह सारे पेज है इंपोर्टेंट है और इसको यहां पर पेस्ट कर देते हैं ठीक है यह सारे पेज हम लोग क्रिएट कर लिए अब हमें website का एक home page बनाएंगे home create करना चाहें तो कर सकते हैं अभी हम website को चेक करेंगे कुछ इसतर से दिखाई दे रहा है और साइड में यह तो यह सारे हमारे पेज यहां पर आगे हैं बट हमारी website के लिए category इंपोर्टेंट है तो यहां पर category हमें क्रिएट करने के लिए पोउस्ट में जाना है और category पे जाना है पाइडिफाल जो अन कटेगरी है इसको इडिट करते हैं और इसको देते हैं education Slug में भी Education लिख देते हैं Update कर देते है Sorry, यहां पर Spring Mistake है Education, ठीक है Okay, Update करते है फिर से हम लोग यहां पर Category बनाएंगे Latest News का Job and Job and Vacancy ठीक है Take Update Blogging एक Mix Category बना रहा है Multi Category ठीक है अभी हम लोग यहां पर View करेंगे तो जैसे कि आपको पताओगा Astra Theme बहुत ही Lightweight Theme है और Customizable Theme है आप Easy To Use है Drag & Drop कर सकते हैं एक Pro Blog बना सकते हैं यहां पर हम लोग जाएंगे और Search करेंगे हमें Speed Optimize की चेक करना है Google Page Speed टेस्ट कर लेते हैं अभी हमारी वेबसाइट का Speed क्या मिल ला है चुकि हमारी वेबसाइट पर Theme इस्टॉल हो गया है Theme Loading लेता है तो चेक करते हैं भी फिर इसको Customize करना एक Pro Blogger बनाना आपको बताएंगे डेस्पोर पर जाते हैं अभी हम लोग सिक आगे चैखें चपें आप की कियह का क्रना करना है WordPress का किसे इंश्टॉल करना है पेज कैसे करना या पर सेटिंग कैसे करनाफिक अब जानती है आप Google वैरिफाई का करना है सैटमेप का कैसे दिट अश्ट करना है कीवर्ड कैसे फाइंड करना यह सारे अभी बाकी है एक कम्प्लीट वीडियो देख रहा है तो अभी आप परफार्मेंस रिपोर्ट आप देख सकते हो मोबाइल में 99 परसेंट इसका स्पीड स्कोर है और यहां पर डेश्टाप में चेक कर सकते हो अभी थोड़ा सा रनिंग म आपको दिखा रहा हूं यहां पर प्रेस्ट इंसाइड में ठींट तो यह लाइट वेट एक तीमें बहुत ही फास्ट थी मैं अश्umm ओर मोबाल डेश्ट मेंस अब में देख तेया अपको दिखा दिया हैं यहां पर 99 परशेंट और यहां पर डेष्ट आप में चिख कर ले कि इसके अंदर हम 4-5 पोश्ट डालेंगे तभी हमें पता चलेगा इसके लिए हम एक प्लगिन यूज कर लेते हैं यहां पर WP आटोमेटिक से कट्यक्रीः ले ले लेते हैं ट्क का अप्लोड करकर ट्राइए करते हैं तब तब WP आटोमेटिक प्लगिन इस्टोल है और यहां पर हम सर्च करते हैं और कद्म कर लेते हैं यह चुल लेते हैं यह उक्ले कर नहीं को अब यय। अफोस human के जा दो कि कर दे जानेMaybe लेगा मेरी से करना है जाना है और पर रहें है कि यह विडियो देख के कर लेना और यहां से कट्यक्री एजुक्रेउड कर लेते हैं कुछ अपडेट करेंगे यहा पर फब्लीघ करते हैं और चिक करते हैं पोस्ट आ रहे हैं या नहीं की कि भी देख सकतो हूं यह हमारी वेबसाइट पर एक पोस्ट आ गया सकेंड पोस्ट देखते हैं ऐसे चार-पांच पोस्ट कर लेते ताकि कश्टमाइज करने में कोई दिक्कत ना हो और इसका स्पीड देखते हैं अभी मोवाईल में जो मिल ला था 98 परसेंट और अभी एक प सारे पोस्ट आ गया है कुछ यहां पर पोस्ट आ गया है और यहां पर व्यू करके मैं आपको दिखा देता हूं यह अपनी ही वेबसाइट पर आ रहे हैं और वेबसाइट का लुक आप देख सकतो अभी स्पीड अक्टमाइज कर रहे थे हम लोग और यहां पर जो 98 परसें पर क्या पर सानगा आप सर्च कर सकतो लोगोमेकर डॉट काम और हम टेक लिक के टेक से रिलेटेट यहांपर लोगो आइकान आ जाएंगे और यहांपर कोई एक लोग्यू ले ले लेते हैं ठीक है आएक आइकान ले लते हैं और इसका color हम लोग यहां पर change कर देते हैं rate करते हैं और हमारा जो website का title है यहां पर लिख देते हैं बस simple सा एक logo create कर लेते हैं हम लोग इसको capital letter में कर देते हैं खबर फटा फट इसका color हम लोग कर लेते हैं यह ठीक है अब इसको crop कर लेते हैं थोड़ा सा जो भी अर्जेश्ट कर लेते हैं यहां पर तो अभी आप सीख रहे हो website के लिए logo कैसे free में बना सकते हैं logo maker.com पर और ऐसे आप कर सकते हो important page भी हम लोग create कर लिए अभी google में verify करना बाकी है तो अभी हम लोग create करने के बाद से website के dashboard में जाते हैं और website के home page पे जाते हैं यह सारे option हम लोग यहां से आटा देते हैं जो हमें नहीं चाहिए प्लस हमें यह plugin भी नहीं चाहिए तो इसको भी करते हैं यह automatic हो जाएंगे यह देखे अपडेट हो गया तब कोई notification नहीं यह dashboard पे जाते हैं और एक पर website को visit करते हैं यहां पर यह देख सकते हो website को visit करते हैं और website का कुछ look आप देख सकते हो कुछ इस तर से दिखेंगे यह देख सकते हो एक blog simple सा blog बना सकते हैं जिसे कि आपने देखा होगा यहां पर अगर PM योजना सर्च करेंगे PM योजना देखें बहुत सारी website मिल जाएंगे बहुत ही से लाको कमाते हैं मैं आपको दीखाता हूं तो एक simple सा lightweight theme यूज करेंगे तब ही आपकी website होगी देख सकते हो 2.2 million का यहां पर traffic है तो ऐसे बहुत सारी website मिल जाएंगे जो की बहुत ही simple है आप चाहो तो home page पर जो चीज़े रखना चाहते हो रख सकते हो आप से header बना सकते हो ठीक है उसकी बसे यहां पर footer header है आप देख सकते हो स्वारी यहां पर footer header आपको मिल जाएंगे पेजेडर मिल जाएंगे यह पेजेडर एंड पर करेंगे तो यह आप देख से तो कुछ इस तरह से बना सकतो फूल कर सकतो यह अपने इसाफ से इसका नाम लिख सकते हो बट मैं यहां पर डारेक्ट आपको कस्टमाइज करके आपको इसी को दिखा देता हूं तकि आपका लगा कि यह ब्लॉग है सबसे पहले आपको मीनू क्रियेट करना मीनू में जाना है और यहां पर क्रियेट कर लेते हम लोग मेन मीनू एक और इसका पार्ट आएगा जो बहुत इंपोर्टेंट होगा और यह सभी मीनू में यहां पके इन्वास मोबाइल सभी कुछ कर सकते हूं नेश्ट करते हैं कि एड़ आइटम हो उसके बाद से कटेगरी में जाना है एजुकेर्शन लेटर्स नियू जोब ब्लॉग इस सारे कटेगरी हम एड़ कर दिये है अभी हमारा देख सकते हूं यहां पर मीनू आ गया है सर्च बॉक्स चाहिए रिसेंट पोस्ट चाहिए रिसेंट कॉमेंट ह यहां से कटेगरी यह सब ने चाहिए सब रिमोग कर देंगे यहां पर प्लस आइकान पर जाकर करके आप अप एड़ बीक कर सकते हैं यहां से यह चीज़े एड़ होती है तो ड्रेगन ड्रॉप करना है और कुछ नहीं करना है आपको कोई यहां पर दीए प्लस आइकान है यहां पर क्लिक करेंगे अगर हमें कुछ और सो कराना है लाइक इमेज सो करना है यहां से एड़ कर सकते हैं पहले अगर आप सो करना है तो यहां से एड़ कर सकते हैं लेटेस्ट पोस्ट है पॉपलर पोस्ट है और यहां पर पेज लिस्ट भी दे सकते हैं ठीक है यहां पर ब्राउज आल पर क्लिक करेंगे तो यहां पर बहुत सारे आपसन आपको सुख करने के लिए मिल जाएंगे लेटेस्ट पोस्ट का है पेज का है मेटा का है नेविगेशन का है यह देख सकते हो एश्टरा फीचर आपको मिल जाते हैं कि साइब बार मेंहम लोग लेटेस्ट पोस्ट ही रखेंगे उसके बासे अमलो भना जाते हैं और हेड़र स्टाइल में हमें क्या-क्या करना ऐससे पहले लोगो करना यहां पर लोगो पर जाते हैं ढूरे सो सब्कूसित करें सैंदि लोगों हैं लगों और हम लोग बनाये थे और रेकोर्डिंग चलू है यह भी बिल्कुल चलू है कि इस कि एकप क्रोपिंग आपके यह ठाइटल अब देखाता तो अब ह 피부 आक पॉइन लोगों भी सोरा है अपनी हिसाब से और जेश्ट कर लेना है फो यहांप़ टाइटल सोर है इसको अफ कर देते अब देख साथ लोगों का सैज्ट सा लोका जो वीड विद है अपने हिसाब से अर्जेस्ट कर लेना इस कितना है । मेसे फूल है फूल कार आँ को इतना पहुंस चहीं है है मॉबाइल में आप सखे सकतों मॉबाइल के लिर ऑरेजस्ट करलो लोगों अपना मोभाइल में कितना सो करना मोबाइल में भी आप टाइटल को आफ कर दो सही रहे Paul में इसका विद बड़ा कर tôi यहाँ पर मेनू रहेगा आप पर क्लिक करने पर open हो जाएगा तो अभी आप लोगो लगा लें मोबाइल में आपकी website कुछ इस तर से दीख रही आप देख सकतो यहां पर प्रिव्यू करके अगर आपका फोन चोटा है तो कुछ ऐसे दीखेगा तो इसमें हम लोग थोड़ा सा अर्जेस्ट करेंगे यहां पर देखो इसमें अर्जेस्ट करने के बाद से इसको भी हम लोग आफ करते हैं चुकि हमें एक professional दिखाना है सारी चीज़े देख सकतो तो मोवाइल में आपका ऐसा दिखेगा यह ब्लॉग पोस्ट आप देख सकतो कुछ ऐसे दिख रहे हैं यहां पर नेश्ट पेज है और सर्च बॉक्स होकर आ रहा है प्लस यह टबलेट में आप देख सकतो टेबलेट में कैसा दिख रहा है और यहां पर कंप्यूटर लेप टाप में देख सकतो कैसा दिख रहा है अब आपको सारा चीज वाद से पब्लीस कर देना है पब्लीस करने के बासे अभी आप चाहो तो यहां पर बैग जा सकते हो बैग जाने के बासे ब्रेंट के है या फिर ग्लोबल ये आप इसके अंदर पर्फार्मेंस भी है मिनु भी है साइट इडन्टी ये सब छोड़ दो इसके अंदर मुझे करना है ब्लॉग का सेटिंग और कुछ ऐसे सेटिंग हमने करना है कि पोस्ट के बीच में ठीक है यह प्रिविव आपको दिखाए दरा लेफ्ट राइट ऐसे कर सकते हैं देख सकते हैं प्रिविव आपको कैसे करना है इस पेस आपको कैसा देना है कॉलम वन टू कॉलम में पोस्ट सो कराना चाहते हैं दो क आपर एक चीज़ आप सेटिंग करेंगे हाइल फर्स पेज यह फर्स्ट पोस्ट है, मौन देख सकते हैं यह फर्स्ट पोस्ट है और उसके वासे आप देख सकते हैं कुछ ऐसा डिजाइन आ रहा है ठीक है इसको अपडेट करते हैं एक बार हम लोग व्यू करके देखेंगे यह कहता है सो हो रहा है और फिर इसका कलर कंविनेशन हम लोग चेक करेंगे अभी आप देख से तो कुछ इस तर से आ रहे हैं क्योंकि हमारे पास अभी पोस्ट नहीं है हम पेज़ पर कितना पोस्ट सो हो रहा है 1234567 और 8910 कर देते हैं हम लोग अब 10 करने के लिए यहां पर एक्सपेक्ट लेंथ जो है इसको हम लोग कम कर देते हैं यहां पर 20 कर देते हैं है कि अधिक कर रीड मोर का आप संदेना चाहते है यह नहीं देना यह देखिए कम हो गया उसके पास से थोड़ा सा मैं और कम करना यह टाइटल हमारा आटोमेटिक आइस लिए थोड़ा सा बढ़ा दिक रहा है और पोस्ट पेजी नेशन पे हम लोग नंबर या फिर या फि कॉल कर देते हैं कि यह देखिए यहां पर आ गया लोड मोर का ठीक है यह हटा दिए उसको डिस्प्ले लोड मॉर है कॉंटेंट कॉंटेंट अब यहां पर यहीविज हमें हाइट कर ना दिखाना है यह कॉमेंट का और ऑथर का हम interventioned हम लोग इस कर देते हैं कब पब्लीस यूँए था और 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 उस्प आप फिर ना चाहते हैं तो करा क्या बाहिए कर सकते हैं से एंगा हो गया इसको ऐटा देते हैं चूड़ देंग से के रचान्स DIRECTOR click यह आप के सकतव हो यह च convention कर आप देख सकते हो कि पोस्ट के र्रहिए पर आप लेकं और यह ब्लेक और थीए के फोन छेंज हो गया है तहों मैं रूआने देता हूं यह मेटाप्स पोस्ट ट् justement अगर चेंज करना चाह सब्सक्राइब अधल score अब हम लोग zou गूगल में जाते हैं यह वल billing करते हैं देख सकतो है यह चेंज हो रहे हैं ठीक है थो डीजान में बस हीरे अभी टाइपोग्राफिय में निय Vanガсть की कही यहां पर देखिए इक सेकेंड तो पोश्स अब देख सकतो है एक और पोस्ट लोड ले लेगा एक करते हैं यह सेसे आप से हट अपर तो मेह इसको अंगार का हम लोग डिजाइन कर रहे हैं जो कमेंट तो ये SINGLE इप्येज का हम लोग दिखा है कस्तमाइज में आप इसका टाइटल हो और कस्तमाइज कर सकते तो इसमें हम सिंगलàiस के अभर हम पेजश करेंगे तो साइ dineroप करें तो साइड आइडещ्टी में na वहीज लोगगों फूटरées में हम लोग जाएंगे और यह फूटर से शाफे आड्लरा अर्म यार्म लेस्किला है ही पार लाइंप आंक से पहले वह पता शाच करना है वोन टू ठी रखते हैं ठीटे के ठीट के लिए थ्री हम लोग रख के एक बार अब इसके अंदर क्या-क्या रखना चाहते फुटर बॉन में यहां से भी एड कर सकते हैं जिसे कि लिटिश्क पोस्ट कर देते हैं यह हमारा फूटर में आ गया अब यहां पर क्लेंडर एड़ करते हैं अरुछ कर लेते हैं यह रहा ठीक है थौड में हम लोग कटेगरी एड़ कर लेते हैं अब हम लोग एड़ कर लिए प्लस अगर हम यहां पर सेटिंग में जाएंगे सेटिंग के अंदर रीडिंग का अपसन है और रीडिंग में आप देखेंगे टेन पोश्ट है इसको 11 कर देते हैं क्योंकि वहां पर डिश्टब कर रहा था इसको होम पेज पर जाते हैं अब देखो अब ये फिक्स हो गया हमारश यां से जो 11 पोस्ट तो हो रहे थाना यह से आप फिक्स कर सकते हों पेज पर लाइक अभी मैं 5 का देता हूं 5 तो आप देखो कैसा दीखेगा यहां साप चेंज कर सकते हूं यदि क्लिए देख सकतू है तो मैं एट कर देता हूं दिखता हूं फिक्स होता है या नहीं कि नाइन करना पड़ेगा नाइन नहीं तो अलेवन तब यह फिक्स होगा जैसे कि उसमें हम लोग किये थे तो होमपेज का पोस्ट आप देख सकतो कुछ कर दियें और यहां पर इसके नीचे भी आप कुछ रख सकतो काटगरी रख सकतो लाइक अभी आप देख सकतो एजुकेशन से रिलेटेड हमने एक काटगरी में जितने भी पोस्ट है वो डाला था इसलिए जुकेशन एक ही सो हो रहा है अब इसका बैक्राउंड कलर या फिर यहां पर ट्रोट करता हूं इसको फिर एक बार कस्टमाइज पर जाता हूं और इसका जो हैडर बैग्राउंड कलर है या फिर फुटर बैग्राउंड कलर यहां से आप चेंज करेंगे और मैं थोड़ा सा आपसन इसका देख लेता हूं कहां पर एं ग्लोबल हेडर में ग्राफिक के अंदर से फांट साइज थोड़ा साम लोग इंक्रेज कर लेते हैं कि देख सकते हो बढ़ रहा है ओके है एच वान का फाइच वान का भी साइज बढ़ा सकते हो गटा सकते हैस्टू का भी यहां से सारा सेटिंग होगा यह जो हेडिंग का है कि अच्वान को अटाते हैं अभी हम लोग यहां पर जाते हैं कंटेनर में यह इसका बात कर रहा है फुल विद में सो कराना चाहते हैं कि यह देखिए अभी चेंज होगा उपा से पूरा देख सकतो कैसे चेंज हो रहा है encourage आख कि अग देख सकतो ह। अ अगे डिजैन में होई आप यहां से और संपर कर दिक्स किपार देना चाथे ले कि और सबस्कर अधे सब आप कर सकते हैं ठीक है इसका यहीं से ब्लॉग पोस्ट मापकर यहां पर करका पर पकरता गुए तो मैं बॉक्स में ही कर देता हूं harvest रहागा यह बॉक्स में दिखेंगे यह चाहा उपर बॉक्समें अगर आप यहां पर करें सम 근데 LinkedIn box मेh अगर आप सिंग्ल पोस्ट को यहां पर सेव करते हैं सिंगल पी, भाक्स हें। यह फुरा बाक्स में जिसे जनरेट प्रेस में होता है न, यह यहां से सेटिंग करेंगे डाप , कंटेनर हो बटन हो गया कलर सबसे इंपोर्टेंट है चुकि हम लोग यह सर्च करें थीम कलर में कलर यह हम इसको रेड करेंगे कि मैं हाइलाइड जो कलर है रेड होगा भी जितने जगा लिंक थे हैं यह आप देख सकते हो रेड हो गया है दिखाने का देता हुँ और यह कांटेंट बैगरांड कैसा दिखाना चाहते हैं यह बात कर राएच फ़के लिए आप कौन सा कलर देना चाहते हैं सब्सक्राइब, इसको दिए तो यहां पर देखिया, ब्लेक रेड यह हो जायगा, चेंज लिंक कलर सबसे इंक्पोक्टेंट इसको येलो करेंगे हम लोग ये देखिए येलो, लिंक येलो हो रहा है यhã से तो मैं येलो करूंगे क्योंकि हमें header का background black रखना इसलिए yellow कर रहा हूं फुल yellow करेंगे ठीक है ये तो हो गया heading color h1 और h6 का ये heading color है देखो ये चेंज वा रहा है तो I think black रख दीजिए मेरे इसाफ से बेस्ट रहेगा text color है by default रहने दीजिए text को ऐसे ही ठीक है कि इसको सेब करते हैं अभी हम लोग header का देखते हैं header का कहां मिल रहा है container भी header भी button का ये option है कि ये जितने भी button है आप देख सकतो ये चेंज हो रहा है style आप इसका देख सकतो ऐसे है अब देखो ये button ठीक है और text color आप देख सकतो रेड है इसके अंदर तो हम इसको करने वाले हैं हम ब्लेक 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 बेस्ट रहेगा और ये link color है रेड देख सकते हो ठीक है ये चीजिए ऐसे कर सकते हो इसका बैग्राउंड अगर आप चेंज करना चाहो तो कर सकते हो कि अब बाइड फाल चोड़ देते हैं विद्ध और हाइट आप देख सकते हो एक-एक है सेप करते हैं ये button का setting आप मिल गया उसके बाद से जो ये जो आपका पेज है नीचे ये वाला है इसको आप दो कि सुक रहना चाहते है कर लिए आइकान को बडा चोटा ऐसे कर सकते हैं कि लिआ तुन्टी आइप मैं कि मोबाईल में कैसilian देखेगा ये फिर राइट लीप कि यहां से अपि सेटिंग कर सकते हो को के स्कोल डाउन पेज जो पेज है अब हम लोग जाएंगे फूटर का फूटर यहां पर सर्च करेंगे फूटर बिल्डर यहां पर है और इसका डीजाइन में हम लोग बैक्ग्राउंड कलर यहां से देंगे ब्लेक और ब्लेक देने के बाद से हम लोग एक बार एकाउंट को यहां पर स्वारी वैपसाइट को रिफ्रेज करेंगे और यह ब्लेक आप देख सकते हो एक बार और हम लोग चेक करते हैं यहां से इसका यह बैग्राउंड कलर क्यों ऐसा रहा है कि यह कांफिरेट जो आ रहा है नीचे आप अश्ट्रा थी मोगरा लिखा वह यहां से अटा सकतो इसको मैं हटा देता हूं बेस्ट रहेगा मेरे हिसाब से ठीक है अब चाओ तो सो कराओ है या फिर हटा सकतो यहां से देख सकतो हाड़ी है थोड़ा सा मुझे एक सेटिंग देखना था अभी मिल नहीं रहा है वह सेटिंग और अभी हम लोग यहां से हेडर बिल्डर में हम लोग चेक कर लेते हैं हेडर बिल्डर में यहां पर आप देख सकतो कितने टॉप पे चाहिए क्या चाहिए क्या नहीं नहीं चाहिए प्लेस इसको आम लोग जाते हैं और वर्ड़किनम्न रेते हैं इसे साहरा हम लोग लोग ए mountain प्लिंग में लोग उख दाते हैं कि मिले की छोड़ देते हैं बेश्ट रहेगा मुझे एक चीज यहां पर तीक अभी मेरे हिसाब से ब्लॉग जो है कि थोड़ा सा सही दीख रहा है और आप कंटेंट डालेंगे थोड़ा सा और भी टाइम देंगे क्योंकि वीडियो थोड़ा सा लेंथी हो रहा है और अगर आ बता दिया हूं स्वारी वीडियो बनाया हूं इस वीडियो में ग्लोबल में आप जाएंगे टाइपोग्राफी में यहां से फॉंट चेंज कर सकते हैं पुरा वैफसाइट का ही फॉंट यहां से चेंज होगा प्लस यहां पर आप देख से तो एश्टा फीचर आपको मिल जाते हैं इसके अंदर फॉंट का इस्टाइल का फॉंट बड़ा चोड़ा कर सकते हैं उसके बाद से आपको कलर का अपसन है कलर में आप अपना कंबीनेशन बना सकते हैं लाइक थीम कलर यहां पर लिंक कलर जो है यहां पर चेंज कर सकते हैं बैक्राउंड कलर यहां से सब कर देता हूं चुकि बेश्ट लएगा उसके बास से कॉंटेंट बैग्राउंड है मताब पोस्ट के अंदर जब सो होगा तो कैसा दिखेगा यह सारे आपसें करने के बासे मैं यहां पर एक बार सेप करता हूं फिर यहां पर वेबसाइट को फिजीट करता हूं तो अभी आप अब देख सकते हो एक हम लोग ड्रेगेंड ड्रॉप करके एक सिंपल सा ब्लॉग वेबसाइट कर लिए और इस वेबसाइट पर गूगल एडिसंस का फास्ट अप्रूवल मिलता है तो पोस्ट लिखने के लिए सबसे पहले हैं जैसा कि मैं आपको बोला था कि पोस्ट भी आपको लिखना बताऊंगा आपको यहां पर पोस्ट पर जाना है एड़ने उपर क्लिक करना है और जैसे ही आप एड़ने उपर करेंगे यहां पर पोस्ट का टाइटल होगा यहां पर पोस्ट का में कीवर्ड जो होगा पैरग्राफ होगा यहां पर आपको देना है इमेज पोस्ट में यहां से एक करना है जो पोस्ट का category select करना हा से select करना योज का सेटिंग है तो यहां पर आप MATA Description लिखेंगे और जब लिखेंगे तो यहां पर फियूहरी होगा टैग यहां पर आप दे सकते हो Future Image यहां से लगा सकते हो प्लस पोस्ट को Publish कर सकते हो उसके पासे अगर आपको Google में अपनी वेबसाइट को वेरिफाई करना है जर्नल आपसन पर जाना है और यहां पर वेबमास्टर टूल पर क्लिक करना है यहां से आपको वेरिफाई करने के लिए आपको सीम्पल अपना email id लोग इन करना है यहां पर आप देख सकत हूँ email id डालने के बाद से meta tag पर क्लिक करता हूँ यह एक verification code देगा यहां पर आपको paste कर देना है आप continue पर क्लिक कर देना है और जैसे ही आप continue पर क्लिक करेंगे ownership auto verify go to property पर जैसे ही आप जाएंगे आप एक professional website बना सके पर यह थोड़ा सा ज्यादा हो गया क्योंकि कुछ extra चीजे मैं आपको बता रहा हूं एक ही वीडियो में कबर कर रहा हूं फिर भी एक दू बार refresh करेंगी अगर आपको यह error आ रहा है तो आपको यहां पर plugin में जाना है गूगल site kit connect कर लेना है या फिर आप लिख सकते है गूगल xml यह लिखने बासे गूगल xml लिखेंगे जैसे ही यहां पर एक plugin आ जाएगा site map xml का sorry यह वाला तू मिलियन प्लस install है active है जैसे ही आप activate कर लेंगे यहां पर इसको हम लोग delete करते हैं delete करने के बाद से फिर से आपको site map बेज जाना है जो आपका पोस्ट का e-viral होगा site map का आपको यहां पर plugin से चेक कर लेना है यहां पर xml में जाएंगे और यहां पर setting का अपसन मिलेगा यह देख सकते हो और यह आपका और refresh करें और I think कि यह आपका error जो है कि fix हो जाए अगर फिर से नहीं हो रहा तो देख सकते हो अभी फिर से नहीं होगा तो आपको करना क्या देखिए आपको google site kit connect करना होगा वीडियो थोड़ी सी लंबी हो रही है इसके लिए तो site kit से आप connect कर सकते हैं या फिर site map कैसे बनाए यहां पर site map का अगर आप search करेंगे search homepage पर जाएंगे वीडियो में site map कैसे बनाए यह देखिए अभी थ्री वीक पहले हमने एक वीडियो डाला था और लेटेस्ट अपडेट का अब इस तरह से वेरिफाई कर सकते हैं पहुँ सारे वीडियो मिल जाएंगे ठीक है तो बस आज के लिए इतना ही अगर आपको कोई भी सर्विस चा तो तो तेंक यू